पुश्कर में दिखा साइलेंट किलर कॉमन क्रेट सांप चार सबसे जहरीले सांपों में से एक है कॉमन क्रेट पुश्कर की पुलिस मित्र टीम ने रेस्क्यू कर जंगल में छोड़ा बारत में पाई जाने वाले सबसे जहरीले सांपों में से एक दुरलब प्रजाती के सांप कॉमन क्रेट को पुश्कर के नजदी की ग्राम चावंडिया से पुलिस मित्र टीम ने रेस्क्यू कर लिया दरसल चावंडिया ग्राम में जालिम सिंग के घर के बाहर बनी पानी की खेली में सुबह जहरीला सांप किरा हुआ दिखा जिसे आसपास दहशत का माहौल पैदा हो गया जालिम सिंग ने तुरंत पुलिस मित्र की रेस्क्यू टीम से संपर किया सूचना प्राप्त होते ही टीम इंचार्ज अमित भट के साथ स्नैक रेस्क्यूर राजिंदर वच्छानी सावरा शर्मा मुकेश देवडा विनुद कुमावत तुरंत मौके पर पहुँचे और पानी में गिरे हुए साप की पहचान कॉमन क्रैट के रूप में की ये साप अक्सर रातरी में निकलते हैं इसलिए संभवता ये रात में ही पानी की खेली में गिरा हुआ था साप को तुरंत बाहर निकाल कर रेस्क्यू कर लिया गया जिसे वन अधिकारियों के निर्देश पर रंगलों में छोड़ दिया गया अमित भट ने बताये कि तीरत नगरी पुश्कर में पुलिस मित्र टीम द्वारा सर्पों का संरक्षन करने के प्रयास अब धीरे धीरे रंगलाने लगे हैं और इसी कारण ग्रामीन एलाकों में भी सापों या वन जीवों को देखते ही मारने की बजाए उनका जीवन पचाने इतु सापों के संरक्षन में लगी टीम पुलिस मित्र को हेल्प लाइन नंबर 80786-79500 पर सूचना देने लगे हैं मोहन वाच एंड मोबाई अज में शहर में चार करतिष्ठान आपकी अपनी मोबाईल की दुकान जहां आपको मिलेंगे हर ब्रैंड के लेटेस्ट मोबाईल और असेसरीज वो भी सबसे कम और किफायती दरूपर मोहन वाच एंड मोबाईल कजरी रोड, नसीराबाद रोड, वैशाली नगर और स्टेशन रोड अजमेर अज हमारे खेट पे आज एक जेरियला शाप हमारे पानी के टेंक में नजर आया, तो हमने उस आपको देखके पुलिस मित्र टीम को फोन करा, वो तुरंद पर वाव से हमारे खेट पे आये, वो उस आपको आराम से रिस्कू करके और शुरसी जगे पे छोड़ने के लिए तो हम उनसे बहुत खूश है, पेले भी हमारे एक दो बार यहां पे साप मिला तो हो आये थे और हातों हाथ शाप को लेके चले गए, हमारे यहां पर मज़दोर वगार रहते हैं, हम भी यहां रात विरात आते हैं, तो हमारे जेरियला साप तब बहुत खतरना दुश्टरा करते हैं, हम आए और हमारे यहां से शाप खटके लेके से ले, कुछ करके नजदी की ग्राम चामंड्या से एक धूरलव प्रजाती के कुमन फ्रेट साथ को आज पुलिस मित्रे टीम द्वारा रेस्क्यू किया गया है, जो कि वहां जो जालिम सिंग जी उनके घर के बाहर ए और वान अधिकारियों के निर्देशन में सुरक्षित रूप से जंगल में छोड़ दिया गया